वर्ल्ड कप सेमीफाइनल में हारकर इंडिया टूर्नामेंट से बाहर हो गई। एक बार फिर से ट्रॉफी के करीब आकर इंडिया मुकाबले से ही बाहर निकल गई। यह सिलसिला 2013 के बाद से चला आ रहा है, जहां हार के बाद टीम को लगातार क्रिटिसाइज किया जा रहा है। वहीं अब इसके चलते टीम को चोकर्स का टैग भी मिल गया है। बड़े मैचेस में परफॉर्म ना करने की इंडिया की रवायत काफी लंबे टाइम से चली आ रही है। इसे लेकर कई भारतीय दिग्गज टीम को पॉइंट आउट कर चुके हैं। वहीं अब तो दूसरे देशों के दिग्गज भी इस बात पर इंडियन टीम की आलोचना कर रहे हैं। नमस्कार, स्वागत है आपका Cricket Addictor में। मैं हूं आपके साथ चारू पारेख। इंग्लैंड के फॉर्मर कैप्टन माइकल वॉन ने टीम इंडिया के अप्रोच पर सवाल उठा दिए हैं। उनका कहना है कि 2011 में इंडिया ने वर्ल्ड कप जीता, लेकिन उसके बाद लगातार नॉकआउट मुकाबले हार रही है। माइकल वॉन ने कहा, 50 ओवर्स का वर्ल्ड कप जीतने के बाद से उन्होंने किया ही क्या है, कुछ भी नहीं। टीम इंडिया व्हाइट बॉल में ऐसा क्रिकेट खेल रही है जो बहुत पुराना हो चुका है। Team India white ball cricket में हिस्ट्री की मोस्ट अंडर परफॉर्मिंग टीम है। दुनिया का हर एक प्लेयर जो आईपीएल खेलने जाता है वो बताता है कि कैसे आईपीएल की वजह से उसका गेम इंप्रूव हुआ, लेकिन इंडिया ने क्या किया? जिस तरह का टैलेंट उनके पास है और जिस तरह से वो खेलते हैं, उससे मैं तो काफी हैरान हूँ। उनके पास प्लेयर हैं, लेकिन उनका तरीका सही नहीं है। अगर आप पहले पांच ओवर्स में सामने वाली टीम के बॉलर्स को प्रेशर बनाने का मौका दे देंगे तो फिर रन कहां से बनेंगे? इसके पहले former England captain Nasir Hussain भी इंडिया को अंडर परफॉर्मिंग टीम बता चुके हैं। वहीं फॉर्मर पाकिस्तानी क्रिकेटर दानिश कनेरिया भी इंडिया की परफॉर्मेंस को लेकर बड़ा स्टेटमेंट दे चुके हैं। उनका मानना है कि इंडिया प्रेशर हैंडल नहीं कर पाती है और इस मामले में पाकिस्तान की टीम उनसे बेहतर है। उन्होंने कहा कि इंडियन प्लेयर्स किसी भी तरह का प्रेशर नहीं झेल पाते हैं। पाकिस्तान की टीम इस मामले में भारत से कहीं ज्यादा बेहतर है। अगर भारत को सेमीफाइनल मुकाबले में पहले बैटिंग करनी थी तो उनके पास पाकिस्तान जैसा पेस अटैक भी होना चाहिए था। हालांकि भारत के पास शाहीन अफरीदी, हारिस रऊफ, शादाब खान और मोहम्मद नवाज जैसे गेंदबाज नहीं हैं। अब अगर पिछले कुछ सालों में बड़े टूर्नामेंट्स में इंडिया की परफॉर्मेंस पर नजर डालें तो 2014 से इंडिया के चोक करने का सिलसिला चला आ रहा है। 2014 के वर्ल्ड टी ट्वेंटी के फाइनल में पहुंची इंडिया, लेकिन जीत नहीं सकी। 2015 वर्ल्ड कप के सेमीफाइनल में भी इंडिया हार गई। 2016 के टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में भी इंडिया सेमीफाइनल में हारी। 2017 चैंपियंस ट्रॉफी के फाइनल में हमें पाकिस्तान से हार झेलनी पड़ी। इसके बाद 2019 के वर्ल्ड कप सेमीफाइनल में भी इंडिया के साथ वही हुआ। 2021 के टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में तो इंडिया पहले राउंड से ही बाहर हो गई थी और अब 2022 में भी वही किस्सा देखने को मिला। तो ऐसे में इस तरह के सवाल उठना तो लाजमी है, लेकिन इस पर आपकी क्या राय है वो जानना हम जरूर चाहेंगे। आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं। फिलहाल मुझे दीजिए इजाजत, नमस्कार।